तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे आसानी से एक सिंपल सा login form हम लोग बना सकते हैं। तो हम लोगों के पास यहाँ पर एक फोल्डर है login form करके, तो इसके अंदर सिंपल सा स्ट्रक्चर है, एक इंडेक्स फाइल है html का, एक इमेज फोल्डर है जिस मतलब I M G folder है जिसके अंदर एक इमेज है जो हम लोग बैकग्राउंड में यूज़ करेंगे, और एक सी एस एस फोल्डर है जिसमें कि एक external C S S style sheet है जिसको हम लोग लिंक करेंगे और उसको यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले वी एस कोड को ओपन कर लेते हैं, विजुअल स्टूडियो कोड। ये रहा इंडेक्स फाइल है और स्टाइल फाइल जो style dot C S S एक सी एस एस फाइल है। तो सबसे पहले एक बेसिक सा स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाते हैं। ये रहा, इसका जो टाइटल दे देते हैं login form. अब क्या करते हैं, कंटेनर बनाते हैं सबसे पहले। इसका जो क्लास नेम या क्लास नेम इसका रैपर दे देते हैं, ये हो गया। इसका जिसके अंदर एक form बनाते हैं, सिंपल सा form है, इसका एक्शन नहीं देंगे क्योंकि सर्वर साइड से इसका कोई कनेक्शन नहीं है, बिल्कुल फ्रंट एंड बना रहे हैं हम लोग। तो ये रहा form, इसके अंदर हम लोग यूज़र नेम, ईमेल और login बटन और दो सोशल जैसे फेसबुक और गूगल से साइन इन करने का बटन देंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर लेबल देते हैं और यूज़र नेम, और इसके अंदर भी होगा यूज़र नेम, और जो इनपुट होगा इसका उसका होगा टाइप टेक्स्ट, और इसका जो आईडी होगा यूज़र नेम, क्योंकि जो लेबल में हम लोग फ्लोट एट्रीब्यूट का वैल्यू यूज़ करते हैं सेम मतलब वही वैल्यू हम लोग को इनपुट में आईडी को आईडी में भी वही वैल्यू देना पड़ता है, दोनों मतलब मैच करना चाहिए, ऐसा कुछ रूल रहे। इसके बाद सेकेंड जो लेबल देंगे ये होगा पासवर्ड के लिए, तो मैं पी एस डब्ल्यू लिखता हूँ शॉर्ट में। उसका जो टेक्स्ट होगा password, input type password, text भी दे सकते हैं लेकिन पासवर्ड देना सही रहेगा क्योंकि ये जो है पासवर्ड टाइप का ही है। और इसका आईडी भी पी एस डब्ल्यू देंगे क्योंकि लेबल में लेबल का जो फोर था वो पी एस डब्ल्यू था। ये हो गया एक आपका ये button submit button, input type submit, उसका वैल्यू जो होगा login login. तो इसको देखते हैं रन करके, ये भी कुछ इस तरह दिख रहा है। तो सबसे पहले बैकग्राउंड में एक इमेज देते हैं, जो इमेज हम हमारे पास है अभी ऑलरेडी इसमें इस फोल्डर में I M G folder में है। तो स्टाइल शीट में क्या करते हैं, सबसे पहले बॉडी में थोड़ा मॉडिफाई करते हैं। पैडिंग क्योंकि इसका कुछ रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, पैडिंग ज़ीरो, ठीक है, मार्जिन भी ज़ीरो, और फॉन्ट फैमिली हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे आ, कुछ मैं इस फॉन्ट फैमिली का आपको ये आ, गूग, ये गूगल फॉन्ट से डाउनलोड आप कर सकते हैं, ओपन सेंस या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे देंगे, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये हो गया फॉन्ट चेंज, ठीक है। जो इसका कंटेनर है इसका क्लास नेम है रैपर, इसका बैकग्राउंड इमेज को सेट करते हैं। इसका जो विड्थ है उसको हंड्रेड वी डब्ल्यू दे रहे हैं, we port का जो विड्थ है, और हाइट दे रहे हैं हंड्रेड वी एच जो we port का हाइट है, ठीक है। देखते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं। इसका बैकग्राउंड कलर रेड दे दे रहे हैं। सॉरी, यहाँ पर इसको हम लोगों ने यहाँ पर लिंक नहीं किया, इसीलिए sorry, style dot C S S link C S S folder में जो style dot C S S, अब ये लिंक हो चुका है। देखिए फॉन्ट चेंज हो गया। तो क्लास नेम था रैपर, ये सॉरी स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक था, हाँ अब देखिए ये हो चुका है। इसको आप रिमूव कर देते हैं। अब हम लोगों को यहाँ बैकग्राउंड में एक इमेज सेट करना है, तो उसके लिए हम लोग देंगे बैकग्राउंड इमेज का property, background image U R L. अब इसमें क्या करेंगे कि इमेज फोल्डर हम लोग हम लोगों के पास था उसको यूज़ करेंगे यहाँ पर I M G B G dot J P G. यहाँ पर गलती हो रहा है, अब सही है। ये देखिए आ गया, क्योंकि ये बहुत बड़ा हो जा रहा है, इमेज का साइज बहुत ज़्यादा है, तो हम लोग यहाँ पर और एक प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे बैकग्राउंड साइज, जो कि एक सी एस एस थ्री का एक नया प्रॉपर्टी है, बैकग्राउंड साइज तो कवर। तो क्या होगा कि ये पूरे स्क्रीन को कवर करेगा, मतलब जितना इस रैपर का हाइट, और ये देखिए ये पूरा कवर कर चुका। अब इमेज यहाँ पर सही दिख रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब form को हम लोग मॉडिफाई करेंगे, यहाँ पर इसको सेंटर पे रखेंगे, ये वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली पूरा सेंटर होगा। तो अब हम लोग form को design करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर जो क्लास का नेम है रैपर, इसके अंदर है form. तो इसका जो विड्थ है सेट कर रहे हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट। आप कुछ भी दे सकते हैं, थर्टी या फोर्टी तक आप बढ़ा सकते हो विड्थ को। हाइट फोर हंड्रेड ठीक रहेगा। और इसका बैकग्राउंड कलर वाइट रख रहे हैं। अब इसको करके देखते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर का जो एलिमेंट्स है उसको बाद में हम लोग मॉडिफाई करेंगे। सबसे पहले इसको परफेक्टली सेंटर पे लाते हैं, मतलब वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली सेंटर पे इसको करते हैं। तो उसके लिए क्या है कि सी एस एस में एक नया कॉन्सेप्ट आया फ्लेक्स बॉक्स करके। तो कंटेनर जो कि रैपर है उसको हम लोग डिस्प्ले फ्लेक्स कर देते हैं। जैसे आप लोग डिस्प्ले ब्लॉक और ये करते हैं उसी तरह डिस्प्ले यहाँ फ्लेक्स। हॉरिजॉन्टली सेंटर करने के लिए जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, तो ये क्या होगा, ये हॉरिजॉन्टली सेंटर हो गया। और वर्टिकली सॉरी वर्टिकली सेंटर करने के लिए अलाइन आइटम्स, तो ये क्या होगा कि वर्टिकली भी सेंटर हो गया, ये हो गया। अब हम लोग थोड़ा पैडिंग इसमें डालेंगे form पे, padding thirty P X top and bottom देते हैं और left and right twenty P X, ये सही रहेगा। तो यहाँ पर और एक चीज़ यहाँ पर जो ऐड करना है सबके लिए होगा box sizing, sorry box sizing border box, ठीक है। अब जो है यहाँ पर थोड़ा मार्जिन देंगे ये form के एलिमेंट्स सबके लिए। जो form का लेबल है और जो form में इनपुट जितने भी टैग्स है वो सारा डिस्प्ले ब्लॉक होगा। अब ये सही है। अब जो टेक्स्ट और पासवर्ड है, जो इनपुट टाइप टेक्स्ट और पासवर्ड है, जैसे आप देख रहे हैं इनपुट टाइप एक टेक्स्ट है, पासवर्ड है और ये जो सबमिट बटन है, इन सब के लिए इसका जो विड्थ होगा वो हंड्रेड परसेंट सेट कर दे रहे हैं ताकि ये पूरा फुल एरिया ले सके। Input type sorry input type text और form में जो इनपुट है अगर टाइप पासवर्ड हुआ तो उसके लिए स्टाइल अप्लाई होगा। थोड़ा सा गलती हो गया, ठीक है। क्या है कि उसका भी हंड्रेड परसेंट होगा। देख लेते हैं थोड़ा इसका रिजल्ट क्या आता है।
यहाँ पर थोड़ा गलती हो गया था, अब सही है। अब क्या करते हैं, मार्जिन देते हैं इन सभी के बीच में। form का जो लेवल है, form में जो इनपुट है और form में जो सबमिट बटन है वो भी इनपुट में ही आ रहा है, तो यहाँ पर इसको छोड़ देते हैं। अभी मार्जिन टॉप जो है, सॉरी मार्जिन बॉटम चाहिए, यहाँ पर टेन पिक्सल का मार्जिन बॉटम लेते हैं। देखिए अभी सही है। और इनपुट में थोड़ा पैडिंग डालते हैं बस टेक्स्ट और पासवर्ड में, तो पैडिंग इसका top and bottom eight P X और लेफ्ट और राइट में सिक्स सेवन के आसपास लेंगे। तो ये ये देखिए अभी सही है। और एक दिक्कत क्या है, जब इस पर क्लिक करते हैं तो एक आउटलाइन आता है ब्लू कलर का, ये देख रहे हैं, ये नहीं चाहिए, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर क्या एक प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, आउटलाइन नन। ये लिखने से क्या होगा कि अब आउटलाइन नहीं आएगा, ये देखिए आउटलाइन नहीं आ रहा, ठीक है। इसमें हम लोग बैकग्राउंड कलर भी यूज़ करेंगे, तो ऐसा करते हैं, background colour B C E C E D F zero grey. अब देखिए थ्री डी टाइप से कुछ लुक कर रहा है, इसको हमें नहीं चाहिए, तो यहाँ पर क्या करेंगे, बॉर्डर भी हम हटा देंगे यहाँ से, बॉर्डर नन, ये देखिए बॉर्डर चला गया, ठीक है। अब सबमिट बटन जो है इसको हम लोग आप चेंज करेंगे, ठीक है। इनपुट जिसका टाइप क्या होगा सबमिट, ठीक है। इसका हम लोग बॉर्डर इसका नहीं चाहिए, तो बॉर्डर बॉर्डर साइड चला गया, सॉरी और थोड़ा फिर से गलती हो गया, इनपुट देखिए बॉर्डर चला गया। अब क्या करेंगे, बैक आ, इसका कर्सर को पॉइंटर करेंगे सबसे पहले, ताकि जब भी हम इस पर कर्सर ले जाएं, ये देखिए पॉइंटर आए। बैकग्राउंड कलर इसका चेंज करेंगे इस बार, बैकग्राउंड कलर इसमें हम लोग ग्रीन यूज़ करेंगे, A E A double zero, ठीक है। और इसका जो कलर होगा वाइट यूज़ करेंगे, एफ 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 मतलब वाइट। और इसमें पैडिंग चाहिए तो आप जैसा चाहिए पैडिंग इसमें रख सकते हैं। इसमें पैडिंग टॉप एंड बॉटम में टेन सही रहेगा और लेफ्ट एंड राइट में twenty to thirty P X आप दे सकते हैं। ये देखिए सही है। थोड़ा सा कॉर्नर बॉर्डर चाहिए तो बॉर्डर रेडियस जो कि कॉर्नर राउंडेड कॉर्नर के लिए यूज़ होता है, यहाँ पर थ्री पिक्सल काफ़ी रहेगा, हाँ ठीक है। और थोड़ा सा थ्री डी लुक के लिए यहाँ पर बॉक्स शैडो का यूज़ करेंगे, One pixel horizontal, one pixel vertical, eight pixel जो है सॉरी ब्लर के लिए, और ब्लैक का एक कॉम्बिनेशन यूज़ करेंगे, पूरा प्योर ब्लैक और अल्फा में ज़ीरो पॉइंट टू। तो ये देखिए थोड़ा एक शेडो आएगा जैसे आप देख पा रहे हैं। ये हो गया, इतना तक कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर एक हम लोग प्लेस होल्डर दे सकते हैं ताकि एक यहाँ पर कुछ एक आ, दिख पाए कि क्या करना है यूज़र को, हिंट देने के लिए जैसे यूज़ करते हैं। तो इनपुट में यहाँ पर हम लोग लिखेंगे place holder example at the rate Gmail dot com. ये देखिए आ गया। और पासवर्ड के लिए हम लोग लिखेंगे प्लेस होल्डर में इंटर your password, ठीक है। ये देखिए इतना तो कंप्लीट हो गया। अब आगे हम लोग दो सोशल नेटवर्किंग के बटन यहाँ पर बनाएंगे। तो अब हम लोग यहाँ पर सोशल बटन्स बनाएंगे, एक फेसबुक एक गूगल का, ठीक है। तो क्या करते हैं यहाँ पर इसमें जाते हैं, एक डिव बनाते हैं। डिव में जिसका क्लास रहेगा, डिव का जो क्लास रहेगा वो सोशल सोशल बटन इस तरह कुछ रखते हैं, या social login, social login, ठीक है। इसमें दो बटन देंगे। तो पहला का जो एक पहला का जो क्लास नेम होगा पहला का जो क्लास नेम होगा वो सोशल login एफ भी देते हैं, ठीक है। और इसका देते हैं टेक्स्ट login विथ फेसबुक, ठीक है। और सेकंड का जो क्लास है इसका क्लास रखते हैं social login, social login Google, और इसका जो टेक्स्ट रखते हैं login विथ गूगल। अब इसको थोड़ा जल्दी से आउटपुट देख लेते हैं कि इसका रिजल्ट कैसा आ रहा है, ठीक है। इसको सबसे पहले क्या करेंगे, डिस्प्ले ब्लॉक तो मॉडिफाई करते हैं यहाँ जाके, क्योंकि ये जो है सोशल login के अंदर है, तो ऐसा करते हैं सोशल login के अंदर बटन है दो, तो इसको डिस्प्ले ब्लॉक करते हैं। ये हुआ। सॉरी यहाँ पर सोशल login जो क्लास है तो यहाँ पर डॉट देना पड़ेगा, ये देखिए हो गया। और जो दोनों का विड्थ है वो हंड्रेड परसेंट कर देते हैं, अब सही है। आप क्या करते हैं, इसको टेक्स्ट सेंटर करते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये टेक्स्ट वाला सेंटर है, ठीक है, इसको सेंटर करने की ऐसा ज़रूरत नहीं है। और जो है बॉर्डर हमें नहीं चाहिए, तो बॉर्डर सॉरी और नन, देखिए हट गया। अब इसका कलर और बैकग्राउंड कलर को चेंज करेंगे हम लोग, और ये क्योंकि दोनों का सेम नहीं है तो इन दोनों को अलग अलग जो क्लास बनाए उनके हिसाब से कर लेंगे। तो कलर क्योंकि इसका वाइट होगा तो ये बाद में कर लेंगे। पैडिंग हमें चाहिए, पैडिंग टॉप एंड बॉटम क्या करते हैं टेन पी एक्स दे रहे हैं और लेफ्ट एंड राइट जीरो। ये देखिए मार्जिन इस, क्योंकि मार्जिन भी देना होगा स्पेसिंग के लिए, तो इसका मार्जिन हम लोग टेन या ट्वेंटी पी एक्स दे सकते हैं। या फिर ऐसा करते हैं जो हम लोगों ने आ, सबसे पहले यहाँ मार्जिन के लिए क्लास यहाँ पर लिया हुआ था, देखते हैं कहाँ पर है। ये देखिए form लेवल और इनपुट के लिए टेन पी एक्स यहाँ पर ऐड कर देते हैं। ऐसा करते हैं form बटन, देखते हैं, हाँ ये हो गया, ठीक है। अब क्या करते हैं कि ये बहुत सामने हो जा रहा है login से, login बटन से, इसको थोड़ा दूर करते हैं। तो मार्जिन यहाँ पर और एक लेते हैं, यहाँ पर जो सोशल login क्लास है जो बटन्स के लिए आ, ये कंटेनर का काम कर रहा है। मार्जिन टॉप हम लोग यहाँ पर सेवेंटी पी एक्स, सेवेंटी या एट्टी लेके देखते हैं कितना मार्जिन जाता। हाँ ये सही रहेगा, सेवेंटी या एट्टी आप पिक्सल टॉप मार्जिन ले सकते हैं। अब सही लग रहा है। अब दोनों का कलर और बैकग्राउंड कलर चेंज करते हैं, क्योंकि दोनों अलग है, दोनों के लिए हम लोगों ने अलग अलग क्लास बनाया था। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक है सोशल login एफ बी, एक है सोशल login गूगल करके। तो सबसे पहले सोशल login एफ बी का जो कलर देंगे बैकग्राउंड कलर वो रहेगा zero two seven seven B D, ये हुआ। एक गूगल के लिए सोशल login गूगल, इसका बैकग्राउंड कलर जो होगा E five three sorry three nine three five, ठीक है। ये कलर चेंज करना क्योंकि कलर दोनों का वाइट होगा तो हम लोग यहीं से कर सकते हैं, बटन को ही मॉडिफाई करेंगे, कलर एफ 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 दे देंगे तो दोनों के लिए ये वाइट हो जाएगा, ठीक है। ये हो चुका है। अब क्या करेंगे हम लोग, ये जो form का बॉक्स है इसको थोड़ा थ्री डी लुक देने के लिए यहाँ पर हम लोग बॉक्स शेडो का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो जल्दी से उसको कर लेते हैं। हाँ, कहाँ गया कहाँ गया, ये ये रहा बॉक्स शेडो। इसका हम लोग देंगे box shadow two pixel, two pixel horizontal, two pixel vertical और एट पिक्सल का एक एट पी एक्स ब्लर होगा। और जो है थ्री पिक्सल यहाँ पर देंगे स्प्रेड जो होता है फैलता है, और R G B zero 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 point three या जीरो पॉइंट टू सही रहेगा, जीरो पॉइंट टू देते हैं। ये देखिए अब ये सही है। अब बस एक ही चीज़ बचा हुआ है, इसका जो होवर स्टेट मतलब ओवर स्टेट जो इसमें माउस माउस इस पर ले जाएंगे तो इसका जो कलर या ओपेसिटी चेंज होना चाहिए। तो हम लोग इस पर यहाँ पर क्या करते हैं, सोशल login जो बटन है ओवर जब माउस इस पर लिया जाएगा तो इसका ओपेसिटी जो है ओपेसिटी ज़ीरो पॉइंट एट कर देते हैं। देखिए इसका इफेक्ट आप कुछ इस तरह दिखेगा, जैसा देख सकते हैं। हमने यहाँ पर इसका कर्सर भी चेंज करना है, कर्सर को पॉइंटर पे रखते हैं ताकि माउस ले जाए तो पॉइंटर। इसका ट्रांजिशन इसमें ऐड करते हैं ताकि स्मूथली ये कलर चेंज हो, ठीक है। तो ट्रांजिशन प्रॉपर्टी है ज़ीरो पॉइंट फाइव एस सही रहेगा, और यहाँ पर लिखना पड़ेगा ऑल, ताकि किसी हो सके। ये देखिए स्मूथली चेंज हो रहा है। तो ये एक सिंपल सा form. आने वाले वीडियो में और भी बहुत सारे का form बना के हम आपको दिखाएंगे।